नमश्कार दोस्तों रमेडिय अपडेट्स चैनल में आप सब का स्वागत दोस्तों आज हम आपको बताएंगे किस प्रिकार अनगिनत विमाय को जड़ से खरक खतम कर सकती है आपके किचन में रख्योई एक सधारन सी चीज दोस्तों लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपन करने वाल नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें और साथ में लगेवे बैल आइकन को दबाना मत भूलना दोस्तों चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों वह सधारन सी चीज है हींग हींग तेज गंद वाली हींग भारतिये वेंजरों में खुश्बू और स्वाद के लिए खास तोर पर इस्तेमाल की जाती है डाल में तड़का लगाने से लेकर सबजी में खुश्बू के लिए भी इसका इस्तेमाल की जाता है आम तोर पर ये ग्यारे लाल या फिर भूरे रंकी होती है मसाले के तोर पर इस्तेमाल होने वाली हींग के कई और भी दोस्तो थोड़ी सी हिंग पीस कर पानी में घोल लें और शिश में भर लें इसे सुंगने से सर्दी जुकाम, सिर का भारीपन वे दर्द में अराम मिलता है दोस्तो भुनी हिंग, काला जीरा, सफेज जीरा, अजवयन और सेंधा नमक इन सब को पीस कर चूड़न बना लें इसको एक बार में धाई तीन ग्राम ताजे पानी के साथ लेने से दिल की कमजोरी, घवराड ताथा जलन में लाब होता है दोस्तो हिंग 120 मिली ग्राम को पीस कर, बीज निकले मुनक्का में रखकर, गोली बना कर, कम गरम पानी से खाले, कमजोरी दूर होती है अगर आपके दातों में धर्द है, तो आप इसे निम्बू के रस की कुछ बुंदों के साथ मिला कर, पर भावित दात पर लगा सकते हैं, इससे दात का दर्द ठीक हो जाएगा तो दोस्तों, देखा आपने हिंक के फाइदों के बारे में, हम बाहर द्वाई लेने जाते हैं, इन घर की चीज़ों को नजर अंदाज कर देते हैं, जबकि काभी बिमारियों का इलाज हमारे किचन में ही मौझूद है तो दोस्तों कैसा लगा आपको ही वीडियों, लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें, और चैनल और मेडिय अपडेर्स को सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों, अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई टोपिक के साथ, तक तक के लिए नमस्कार.